इस शहर को ये हुआ क्या? कहीं राग है, तो कहीं धुआ धुआ धुआ? क्यूं कोई कुछ नहीं बोलता? चुपचाप धुवे को क्यूं छेलता? हो गई परताश्त की अब इंतहा, बुझे सिगरेट पीडी दिखे चलती जहाँ. पब्लिक प्लेस पर सिगरेट पी ना मना है, उलंगन करने पर होगा जुर्माना, धुम्रपान ना करें ना करने दें. धुम्रपान पढ़ेगा म्नेहंगा. खुशी कौन नहीं चाहता? लेकिन किस कीमत पर? धुम्रपान म्नेहंगा पढ़ता है. धुम्रपान आपके लिए हानिकारक है. और आपके चाने वालों के लिए भी. धुम्रपान पढ़ेगा म्नेहंगा. सिगरेट पीना कैंसर का कारण और जानलेवा है. शाराब पीना सेहत के लिए हानिकारक है. ग्लोबल टीवी में आप सबका स्वागत है. आज हम डॉक्टर के जरिये फिटनेस के बारे में जानेंगे. और हमारे अंदर के रोग के बारे में और एक खास बीमारी के बारे में भी. ये बताने के लिए हमारे स्टूडियो में आये हैं डॉक्टर तिरूर नरायन मूर्ती जी. वेलकम डॉक्टर साब. नमास्ते, डॉक्टर, वैसे हम सभी जानते हैं, राइन डिजीज के कई सारे नाम है, अल्साइमर्स, नियो कलोजम, पार्किंग सन, शौर्ट टर्म मेमरी लॉस, इसके अलावा जिसे हम नहीं जानते हैं, ऐसी भी कोई राइन डिजीज है डॉक्टर? यह अफ्कोर्स, आपने जो बताया है, वो राइन डिजीज ही है, पर इन सब के अलावा, एक बहुत ही डेंजरस डिजीज भी है, यह गोंग तो सी अ ब्लीदिंग डिसॉर्डर, लुक्ट दिस विजूल, आपने इस वख जो फर्स विजूल देखा, उसमें नामल हुमन बोड में चोट लगने पर कुछी दिर में ब्लड क्लॉट हो जाता है, लेकिन सेकेंड विजूल में ब्लड क्लॉट नहीं होता, इस इस थ्रॉमस्थीनिया, करोडों में से एक या दो लोगों को यह डिजीज होती है, एक छोटा सा भी घाव लगने पर जिन्दगी को खतरा है, ड इस शिकार लोगों में से कुछ ऐसे भी हैं, जुन्हों ने वर्ल में काफी कुछ साबित किया है, इस्पेशली स्पोर्ट्स में आपको ऐसे कई लोग मिल जाएंगे, वो भी नॉमल तरिके से अपनी जिन्दगी जीते हैं, बट अनली एट वन कंडिशन, कि उनकी बॉड़ हमारे यह ट्रीटमेंट के लिए लेकर आए थे, आज दो पहर में खेलते समय इसे चोट लग गई डॉक्टर साब, छोटा गाउ समझ कर हमने ध्यान नहीं दिया, लेकिन इसका खुन बहना रुखी नही रहा, मुझे गवराद हो रही है दोक्टर, यह काफी समय से बेहोश ह अबलाओ, ओकी डॉक्टर, कितना खुन पह गया, बलड को लब में फॉरंट टेस्ट के लिए भेज़ने और रिपोर्ट फेक्स करने के लिए का अबलाओ, इस वेरी आजिंट, आपके बच्चे को थ्रॉंबस्थीनिया ब्लीडिंग डिसॉर्डर है, यह बहुते रेर के लिए कोई सही ट्रीटमेंट नहीं है, आज के बाद आपके बच्चे को कहीं चोटना लगे, कहीं जख्म ना हो, इस बात का आपको पूरा ध्याना होगा, यह इंटरनल और एक्स्टरनल दो तरह का होता है, और आपके लड़के को एक्स्टरनल थ्रॉमस्थीनिया है, इस अब वो बच्चा जिसकी मैं बात कर रहा था, तब वो थर्ड स्टेंडर में था, पर अब वो कहा है, मैं नहीं जानता हूँ सर, पुगल को मैंने बाइक से जाते हुए देखा, ओके, आल बिदे, जट सर, कर वुगल को हुए पाया, बwasने धने झाला है, मैं लुगल को जिसे चाहता है,। regarded बी üst्प Boulderšीनिया, की मैंने थांटता है। मैंने है। खेल शुरू हो चुका है आप जो देख रहे हैं वो लॉंग जंप है मानिक सर्स इस इन से कर रहे हैं अब आप जो देख रहे हैं वो दिस्ट्रो है अब शॉर्ट का गेम चल रहा है इनके होस्तों को देख कर लगता है यह प्राइज जरूर चितेंगे सर आशिर वाटेशह पूगल का है बाइक पर आता ही होगा सर इसनमर पोर फाइब मादबन लेन नमबर सिख अपना बेस्ट पहोर्मेंच शर आपसे ही क्रेक्वेस्स थी सर दो मिनिट के लिए रुख जाएंगे सर नो, नो, देवा, कॉल्डों को तुम्हें इन्फर्म करना चाहिए था, मुझे टाइम से स्टाट करना ही होगा लेन नमबर फाइब प्लीज सर नो, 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 नो सर, समाले है सर, आपका लेस सारे खिलाडी तयार हो जाईए, लेस ब्रू होने वाली है आपके सामने शुरू हो चुगा है, आपके सामने शुरू हो चुगा है में हिस्सा लेगा, तो उमीद करते हैं, जो सबसे बेदर खिलाडी होगा, वो चुगा जाए जाए येस सबस्सक्राइब ये ची सारे रचिजा ज़क में तब सारी करते हैं, थैक्ना assessorman से फ्टेट्ट्ट्ट्ट्ट, आपके करते हैं, खुमॅоч अज़के ए बोहला, तकक्योट्ट्ट गुऴ श्मृ जाए बुछाए ए लिए अजा अब हमारे बुख्य अतिथी आज के स्पोर्ट में जीते हुए खिलाडियों को प्राइज देकर सम्मानित करेंगे सबी खिलाडियों को बेरा तुमस्कार आज का ये 87th स्पोर्ट मीट नए नए खिलाडियों को प्रोचसान देने के लिए आयो जित किया गया जिसमें हमारे देश को बहुत अच्छे खिलाडियों मेले हैं मैं उहीं सबी खिलाडियों का स्वागत देवराज सम्में बच्चों को बहुती बढ़िया ट्रेनिंग दी है तुम्हारे नौजवानों ने बहुत अच्छा खेल दिखाया आज मैं पिछली बारह साल से ट्रेनिंग दे रहा हूं सर मेरा कोई भी प्लेयर किसी भी कॉम्पेटिशन में आज तक हारा नहीं है यह गॉड्ड ग्रेस है सर अब सारे विजेता इस्टेश पर रहा है 110 मीटर का हडल फर्स प्लेस पुगलेंदी सुब्रमानिया तंजावूर नौग जम फर्स प्लेस संजय तंजावूर बिस्कस्त्रो फर्स प्लेस तजियालन तंजावूर नौग यार सर से मिलके ही जाएगे इतने जल्दी क्या है दूजे लो टाइम हलो विरू अल्रेडी मैं तीन चड़ा चुका हूँ जड़ा भी नहीं चड़ी आज को सब डुप्लिकेट है है मुझे लगता है तू होश में नहीं है पीने के बाद अपने बाप को ही बूल गया अब यह बाप को फोन था क्या है अब यह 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 अरे इतना क्यों पिता है अरे रोख ना भाए बैठी हो मोग कर रही हो कुछ नाराज लग रही है कभी कोई वादा नहीं निभाते सुन यह पापा को खाने के लिए सुनो मैं स्पी साथ मीटिंग में गया था वहीं से खाना खा करा रहा हूं थक गया क्या हुआ चेहरा भीगे हुए चने की तरफ भूला है नाराज हूं है अगर आप जल्दी आते तो हम लोग राउंड पर जा सकते थे देखो अब कितने बजे हैं पापा मैंने प्रैक्टिकल क्लास बंकी ताकि भाईया की रेस देख सकूं और आप देखो अभी आयो तुम लोग भी ना तुम तो जानते हो वही जीतेगा तो क्या हमें देखने का मन नहीं करता हमारे बेटे का इंडिया में जीतना बड़ी बात नहीं है एक दिन वो इंड अरली स्ट्रेट होकर आया ना इसलिए यह मिला कर 56 तुझे किसी की बोरी नजार ना लगे कोश का फोन आया क्या पापा नैशनल रिकॉर्ड बनाए तुमने ताइमिंग क्या थी थर्टीन पॉन एटीएट जा बेटा खाना परोज दिया है मुझे लग रहा है आयाशी तेरे टाइमिंग को खराब कर रही है शराप तो फिर भी ठीक है स्पोर्ट्समेन को सिगरेट कभी नहीं पीनी चाहिए रात को ग्यारा बज़े आप कैसी अडवाइस दे रहे हैं बापका प्यार जाग उठा है चलो ठीक है लेकिन ये बात आप सुबे भी कह सकते थे खाते वक्त ही क्यों हुआ है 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 ये है है ये वेवकुफ फुद को समझता क्या है अपने अरिया का पूर्बर रूमियो है एक बार मुझसे मिल तेरे सौरे करेक्शन कट दूगी फिर कोई कॉल नहीं कर पार है का तुब रूंग नमबर है पूंद रहे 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 यह नमबर है नमबर तो सही है स्रॉंग नमबर कह रहा है तुट्रा अरे कौन है यह रिस्वर्ट है पढ़ने का सिर्फ नौटा क्या तेली तो खाली ना खाली मा नई इमली की चटनी बनाए थी तुने बतायनी कैसी थी बहुत अच्छी थी मा फिर कब बनाओगी अच्छा मा मैं जा रहा हूं संभल की जाओ क्याल आख कल रात मैंने उसकी अच्छी क्लास लिए अब वह दुबारा तुझे फोन नहीं करेगा यार देक उसने कितने ऐसमे हैं और कल तो पूरी रात उसने फोन करके सताया है क्या मैंने उसकी इतनी बहुस्ती खी फिर भी उसने तुज़़ी ऐसमेस किया तुन्हें नंबर तो सही दिया था ना डबल नाइन सिक्स टू एट डबल जीरो सेवन वन त्री नहीं यार गलत है मैंने टू-जीरो कहा था तुन्हें डबल जीरो कर दिया ओ नो रॉंग नबर लग या उस बिचारे को कितना सुना दिया पर तुने उसे कहा क्या अरे खतरनाक है अगर इस मेडम की बाद थोड़ी देर और सुनी तो काम से खोन निकलने लगेगा उसे छोड़ना मत यार तु रुक दो उसे फोन करता हूँ इस नमर से मुझे कॉल आ रहा है अब बता मैं क्या करूँ अरे इसने तो फोन स्विच ओफ कर दिया और यह वात है तो एक अब चाहए बोल मैं सोचता हूँ फोन स्विच आ चाहए उसे नहीं उस्से कहने क्लिए बुला था मैं अचा तो पहले यह बता कॉले जाते से में तो हमेशे काली पोकेट क्यों आता है कंजूज कहीं का इप्टाँ सिग्रेट्ट देना नहीं है दुकान में नहीं आस मेरे लिए ले हमारे भै कि नेशनल टाइमिंग हासिल करों यह नहीं पता थाए आई रही हम सब और आप फोन अभी भी स्विच आफ करके रखाया उसने हाई पूगल कैसे हो तुम पूरे एक समोसे को मुँ में रखके कैसे निगलती है यही सोच रहा था यहीं पागल देन बर समोसा पेपसी खाती रहती है और आकर हमारे हीरो पर डकार मारती रहती है तुझे क्यों तक लीफुरी यही बहने है क्या अरे वो क्या है ना भाई यह लड़कियों के भूम घुम के थगया लेकिन आज तो कोई बटी ने इसलिए चिड़ी चिड़ा सा ह हो गया सही कहा ना अफकोस मैला अब क्या करूं देख उस नंबर से फिर से कोल आ रहा है दिखा टर लग रहा है मुझे फोन उठाकर उसे सौरी क्योंने के देती हलो सौरी सर क्या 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 सौरी कहा वो क्या है ना मेरी ये क्लोस फ्रेंड को पता नहीं कौन डे नाइट फोन करके उसके गंदी गंदी बातें करता था तुमने बड़ी अच्छी बाते हैं नहीं उसके लिए बाते थी जो का लकिन वे घंत अब मैं उसका जवाब नुक्रहों और कहां सक्रोड़ पुलिस compensation और कहां और का हूं तैसा कुछ मत करो सर मेरी पढ़ाई खराब हो जाएगी, आपको जो सजा देना है दो ओ, ये बात है, ठीक है, मैं तुम से बाद में बात करूँगा, पहले तुम मेरा सौ रुपे का रीचार्ज करवा दो सर, ओकी सर, सौ रुपे का रीचार्ज देना, वोडा फोन और भाई, लंडन का क्लाइमेट कसा है इस वक्त? अरे बैलेंस बहुत है, आगे बोल, यहां का मौसम भी ठीक ठा की है इसके पास इतना बैलेंस आगया कि यहां का छोड़ लंडन का मौसम बता कर रहा है इसको क्या फर्क पड़ता है भाई, रिचार्ज दो बिचारी लड़की कर रही है मैंने देखा उसे मुझे तीन सु रुपे हैं तो देना, रुख देती हूँ यह ले, थैंक्यू तुझे शरम वरूम आती है या नहीं, तुने गलत नमबर डाल गया तो उसमें मैं क्या करूं तुझे ही सब का भला करना था ना, आया मजा अपक कया है सर्थ-अजियू एंप इतना टाम क्यों वो क्या है ना मैं बाइक चिला रही थी तो तुम्हेरे पास बाइक भी है अच्छे तुम्हेरे पापा क्या करते है वो स्टेट बैंक में मैनेजर है मैनेजर है कहाँ पर चिन्नई में ओ चिन्नई की रहने वाली हो ठीक है ठीक है नाम क्या है गायत्री पूली स्टेशन दस मिनिट की दूरी पर है समझ गई ना एक और बात वोड़ा फोन में एक नया ओफर आया है 500 में 500 वो करवादे ना अभी मत करवाना तुम्हारे पास एक घंटे का टाइम है तब तक मैं कुछ जरुरी काम निप्टा देता हूं मैं बात में फोन करता हूं है कि क्या है बोल रॉन नंबर वाले का पता लग गया है वो हमारे पूराने पडोसी का बेटा है मैंने उसे देखा है बहुत क्यूट है यार वैसे वो लड़कियों को सताता नहीं है या लगकी चोड़ शर मत कर फोन रख इडिएट क्या हुआ बेटा क्या हुआ कुछ बोलती यह विखी नहीं हैं हुआ है हलो है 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 रिंग कुरी होने से पहले ही फोन अड़ा लिया विडिएगड क्या है सब नहीं कि मैं रे कुछ नहीं इस शूक जबात कर लो तो तो तुम पर खर्च कर रहा हुँ है किदा फोन आता है तुझे फ्टे में कपड़े सुक गए होंग हम लोग बात में बात करें सब यह बात है ठीक है ठीक है पांच मिनिट के बाद फोन करना भाईया का जिन्स वहीं छोड़ देना कर दो मिनिट करें लाइया करें वांच मिनिट करना भाईया की अरीक है अरीक है अरीक है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो सारे नोट सही है अब अनके बंदे भाई चेक कर दाए कर दो कर दो कर दो कर दो अब इसकी नमी गई नहीं है और सुखाओ है ठीक है भाई जरा भी शक नहीं होना चाहिए आज कल रेड़ बहुत चल रही है इसलिए काम अगले अपते होगा कि तेरे उम्रे की लड़कों की शादी हो गए और वो बाब भी बन गए छोड़ो न भावी ए जी यह लूर में कांसेलर की एक सौतेली बेटी है आप कहे तो उससे बात करूं मैं उससे नहीं करना है जरा वेट करो आप अनकोदी लड़की ढूंड़ेगा कब पूरी सफेदी आने के बाद हालो मैं बोल रहा हूं किट्टू हाँ बोल किट्टू तैयार है क्या हाँ तैयार है पच्चीस चाहिए अहां तो मिल जाएगा सुन मुझे एक दिन का टाइम चाहिए कोयम टूर के किट्टू के लिए पच्चीस लाग रेडि करना है सब को चिताना मेरा मकसद है कर दो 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 प्रुटे है तो वो छूते है आसमान लुकना नहीं चलता जा तेरे हाथ में जीती का तीर कमान चुकना नहीं पड़ता जा तोड़ना तेरी सुतरत तोड़के अब दिखा पॉलाद तेरी हिमत हिमत देखा उड़ते हैं जो वो छूते हैं आसमान लुकना नहीं चलता जा लुकना जान उलाद आसमान जो गुल गया तो फिर कभी लोटे ना तेरे हाथों में तेरी किस मठ कोई याओरे से लिखे ना कुझ से वागा किया है तुने देखाँ कभी टूटे ना तुझको जो मिला है मौका देखाँ कही जूटे ना तुझ पे है सब का विश्वास तुझ में है तो कुझ खावास तुझ में तुझ खावास तुझ खावास जीत ही तेरी मानसल है, हिंमत से हासल करना जीवन में कुछ पाने को पढ़ता है सबको लड़ना सबको पिछे छोड़के तो तेजी से आगे बढ़ना रखेगा जो सचाएना, घमाएगा दूसेना उड़ते हैं जो वो जूते हैं असमान, रुकना नहीं जलता जा तेरे हाथों में जीत का तीर कमान जुकना नहीं जलता जा तो रिना तेरी शिदरत तो रेके अब दिखा बोलाद तेरी हिमत, हिमत देखा उड़ते हैं जो वो जूते हैं असमान रुकना नहीं तो रिना नहीं जो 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 वो जो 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 जखा उना कितने का सर सौ रोबे का कर देना मेरे नंबर पर नहीं मेरे फ्रेंड के नंबर पर सर आप रीचाज करवाते हो ठीक है फ्रेंड का रीचाज मैं नहीं करूंगी क्या कहा तुम नहीं करोगी तुम फोन रखो दस मिरिट में तुम्हारे घर पर पूलिस भेजता हूं बेनु गोपाल नंबर सेवन एस्बी आई कॉलोनी अरूमबकम चैन नहीं एड्रेस आही है करता हूं उसका नंबर मेसेज करता हूं साथ में सो रुपे का मेरा भी कर दिना है भाई वो बहुत शरीफ लड़की है तोर्चर मत कर उसे एजी बात है हाँ ठीक है सोचूंगा क्या हुआ बिना सिगनल के सिम कार्ट की तरह बैठा हुआ है ऐसा कुछ नहीं है एक दिन नही चार दिनों से एक लड़की को सिंसरली लब कर रहा है और उस लड़की न अभी तएक इसको देखा-भी नहीं हां हो सकता है कि यह मुझे पसंद करते है चार दिनों से वो भी सिंसियर होकर तो किसिपी तरह उस रटशी का नंबर नीकाल कि दे ना हा हा जब ये उसका नंबर निकाल के देगा तभी तेरी गाड़ी ट्रेक पर आएगी भाई तू किसी भी तरह नंबर निकाल के दे बाकी में उसे सेट कर लूँगा खुद पे विश्वास है तेरा कॉंफिडेंस मुझे बहुत अच्छा लगा एसे इसी तरह मेंटेन रखना कॉन सा रूट है उसका रू यहां से स्टेट जाने के बाद में आप लेफ्ट मुर जाएएगा एक कट आएगा वहीं पास में एक छोटा सा मंदिर है वहां से फिर आप देखिए एड्रेस में थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा हूं आपको यह तरास नहों तो आपके साथ चल के जगह दिखा दूँ ठीक ट्रेस आपके साम को मुझे काल करना मात भूला एक वाएप बाइ इससे पट गई यह तो मुझसे भी पट जाएगी पहले अपने आपको शीशे में देख कि अध्रेस बताना में 24 गंटे बाई दुनिया गुमने में 24 गंटे लगते हैं कम से कम उनके उम्रे का तो लिहाज कर जोड़िया कितना बागी था बोला था एरा सो असी रुपए हो गए आज तक का पुरा इसाइब क्लियर आरा जो बज्जा उसे दोटानी की ज़रूत नहीं है ठीश समस्दा है यह कैसा नोट तुमने दिया है समय सीरियल नंबर तो एक ही है पारन का पैसा है ऐसा ही होता है पता चला है कि नकली नोट के जासे में कई बेवगूफ फसे हैं उन नोट का सीरियल नंबर एक जासा होता है भाई परपल चूड़ीदार वाली क्या बोलता है मुझे जचेगी ना तुम्हारे शकल के इसाब से लड़की तुमसे पटेगी याने यह मत देखो जो मिलेगी उस पर ट्राय मारो हां भाई उसका नंबर चाहिए या नहीं चाहिए ना यह बेचैनी उसी के लिए तो है मेरे पर लगने वाला तुहीं एक सहरा है भाई वेट यह रहा था वो तुझ से पूछ रहा था पर यह के बारे में मुझे से पूछ रहा था श्रिंगार ने जाने के बस कहा में लेगी वो देखो ना सामने से जा रही है सिस्टर सब्सक्राइब कर आए तुम्सरा फोन करो ना मुझे तुम्हारा नंबर बता नाइन डबलेट फोर थ्री लन नाइन टूण थ्री वन नाइन टू नाइन टूणफ थ्री रिंग तो बज रही है ऐसा क्या कोई बत नहीं मेरा फोन लगता है खराब हो गया एनिवे थैंक्स इस वक्त में बाहर जाकर आपका टॉप नहीं करवा सकती सुबह करवा दूं तो चलेगा हलो हलो सर अब मुझे सर करके मत बुलाना कुछ और कहके बुलाओ तुम्हारे लिए गुड नियूस है तुम्हारी सारी बाते मैंने डिलिट कर दी है बहुत गौर से सुचा मैंने तो म मैंने बहुत टॉर्चर किया है अब आगे से परिशान नहीं करूंगा बताने क्यों मुझे ये सवच्छा नहीं लग रहा है इसलिए उससे देखो इतनी रात को किसी लड़की के साथ बात कर रहा है ए पूगल लड़की पटा रहा है पटा लेकिन किसी हूर से कम नहीं होनी कौन है वो चुत में एक अच्छी सी लड़की पटाने की सलादे रहा है दर असल क्या है ना मेरी माम उसे एसी मज़ा करती है और मेरी मां इतना अच्छा खाना बनाती है ना क्या बताओं क्या है ये मैंने तुमसे कितनी बार कहाय कि टीवी शो देख करके खाना मत बनाया कर है एक क्यानल जिलाती हूं कि यह चिपक क्यों नहीं रही है है एलो उसका निचला हिस्सा भी ज़रा करो फिर वह चिपक जाएगी ट्राइग करो अगे थांक्स जो हमें अच्छे लगते हैं जो हमारे अपने होते हैं उन्हें थांक्स या सारी या प्लीज नहीं कहा जाता चलो ओके अब मैं तुम्हें कभी टेस्टब नहीं करूंगा गुड़नाट गायतरी बाई यार पहले भी तो कितनी लड़किया आके जा चुकी है लेकिन इस लड़की को मैं भुला क्यों नहीं पा रहा हूं याद आती हो तुझे लगता है अपना हीरो तो गया टॉप अप करवा करवा के टॉप का लवर बन गया है अब देखो कैसे भाग रही है फोन उटके कहीं चला जाएगा क्या दो दिन से देख रही हूं पागल जिससी हरकते कर रही है अरे भाई जब वो बोलती है ना तो लगता है फूलों की बारिश हो रही है दो दिखता है वो होता नहीं है क्या बोला वो क्या ने प्यारे लड़की के आवा सुरीली हो सकती है पर इसका मतलब यह नहीं कि वो लड़की खुबसुरात भी हो पूगल मैं प्रीती हुँ यार क्या हो क्या गए तुझे कुछ नहीं मैं बात में कॉल कर दी हूँ पहले मैं बिना जिजक के उसे बात करता था लेकिन अब जब मैं उसे बात करना चाहता हूं तो मुझे कम से कम सो बार सोचना पड़ रहा है यार अरे सोच क्या रहा है भाई, होन पर आवाज अच्छी है ना, तो दिखने में भी अच्छी होगी वो अच्छा बुरा नजर देखती है, देल वो सब नहीं देखता गायतरी, टॉप अप किया गया? इतने दिनों से एक बार भी कॉल नहीं किया तो मुझे लगा तुम्हारे फोन में बैलन्स नहीं होगा, इसलिए इश्क का वो घार मुझे बेजड़ा तक तक मेरे दिल का स्पीड बढ़ा जीकर है कि आसमा तो छुनू जा कि जानू ना मैं तू कैसी दिखे तेरी याद में मेरा दिल बस हवा में उड़े कौन है वो हसीना कुछ तो बता जिसने किया तुझे गायल क्या है पता इश्क का वो घार मुझे बेजड़ा तक मेरे दिल का स्पीड बढ़ा कि यारी दोस्ती भूल गया जो उसके प्यार में खो गया रोगी रोगी प्रेम रोगी इश्वर इसको बचा तेरी बातें सुनना अब तो हो गई है यह सजा तू मुझे को लग अपना तू सची है या कोई सपना तेरा करूं मैं इश्जा तेरे लिए chyba हूँ बेकरार कौन है वो हसीना कुछ तो बता जिसने किया तुझे गायल क्या है पता हुआ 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 है देखना चाहु तेरा चहरा घाव है ये कितना गहरा दिखती ये चड़ गया है तुझ बेन शा सुन बाई दमाले आराम कर होश में आजा मरी है या वो है अफसरा कुछ तो पता जिसने किया तुझे गायल क्या है पता इश्क का वो घार मुझे बेजड़ा धक तक तक मेरे दिल का स्पीड बढ़ा कि आज चोने जाके आने अमनना तुक याज में मेरा दूबस हावां मे उडें तर दोivering अरे नकिए तेरे दोस्त ने डिग्री लेकर दो साल के अंदर अच्छा खासा कमा लिया अपनी मेहनत से शादी करके सेटल भी हो गया लेकिन तू किस तरफ जा रहा है कभी सोचा इस बारे में एक महेने में तुझे इंटरव्यू के लिए जाना एप्लिकेशन के लिए पैसे चाहिए थे तु मुझसे मांग लेता शर्माता किस लिए है और तुझे किस लिए तीन सो रुपे चाहिए थे मुझे अपनी एक फ्रेंड को देना है पापा बच्ची मांग रहे हैं तो दे दूना बेटा नाश्टा तयार है बिना खाए कहीं मज जाना हाँ ठीक है मा ये लो चेंज करा के लिए हो के कांदा दो किलो बटाटा दो किलो शकर एक किलो अरि उनीह मुझे हजार का शुट्ठा दीजिया शुट्ठा नहीं है भाई अब याभी मेंस अच्ब भरके आई उगा नहीं है भाई होता तो दे देता na दाल तीन किलो आरकुच एई इधरया तमरे पास है याज है थे लो तेंक यू अरे जल्दी दोना देर हो रही है यह यह लीजे यह क्या ले आया तू तुझे हजार रुपए का छुटा लाने को कहा वो भी ठीक से नहीं कर पाये तू इसमें चार नोट जाली है समझ में नहीं आये तुझे जाली नोट? और पैचाने का भी कैसे मेहनत करके पसीना बहाता तो समझ में आता कि असली और नकली नोट में फर्क क्या है कहां से लेकर आया? बजर से ले जा बदल कर ले या यह लड़का भी ना पता नहीं कब समझदार बनेगा हाँ और क्या दो भाई सब भाई सब वो आटो वाला कहा गया देखा आपने बजर नहीं देखा भाई तायर पंचर था तो अपना स्टेप नहीं बदल रहा था क्यों पूछ रहों कुछ बात है क्या नहीं कुछ नहीं वो फोन पर किसी से कह रहा था कि वो बस डीपो तक जाने वाला है अज़ा पानी देना बाई मैं बश्टाओं तक पहुच गया हूँ हाँ अज़ा उसको देना और बदले में वह तुझे और रिजनल देगा वो लेकर सिधा यहां आजा सुन जरा होश्यारी से ठीक है भाई हेलो कुईमतूर पुलिस टेशन हाँ पुलिस आप कौन मैं कौन बोल रहा हूँ छोड़िये साब जी आपके स्टेशन के बस डेपो के पास एक हरे रंकी बस खड़ी है उसके पास एक पैकेट है जो नकली नोट से भरा है तुम्हें कैसे पता उसमें नकली नोट है एविदेंस है सर वो सब ठीक है पहले यह बताओ कि कौन हो और कहां से हो मैं यहीं बस्टॉप पर हूं सर हुआ है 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 यह कि आप आप कि यह कि अनगें थांग बता दें किया किये तुने हाँ ठीक है भाई आप जल्दी आईए सर आपको पता है मैं किसका आदम है फिर भी आपने मुझे पकड़ लिया तो और क्या करता तेरे पास ही गड़े किसी इंसान ने हमें इंफॉर्म किया कि तु नकली नोट लेके जा रहा है उसने बोला उसके पास एविडेंस भी है वो इंतजार कर रहा था कि मैं तुझे उठाकर प्लिस्टेशन ले जाता हो कि नहीं तेरी वाट लगने के लिए सिर्फ एक रुपए का क्वाइन ही काफी था मेरी जगह किसी और को फोन करता तो वो तुझे पकड़ता फिर क्या एक चोटी सी बात हाथ से निकल जाती उसके बाद भाई से हमें कौन बचाता एक घंटी बजाने जैसा तेरी किसी ने बजा डाली एक चोटा सा काम भी तुसे ठंग से नहीं होता है हाँ तु सिधा को एम टूचा मैं के डू को फोन कर देता हूं खी गभाई मुझे करनोन कॉल आया था उसने अपना ना भी नहीं बताया कल को कहीं कोई प्रॉब्लम हो गई तो हम सब की परिशानी बढ़ जाएगी भाई तो क्या इस माल को एक दो दिन यही रहने तो कोई प्रॉब्लम होई तो माल में खुद पहुचा तूंगा चब नकली नोटों के लिए तेरी जान और नौकरी खत्रे में लग रहेगे जब मेरे यहां से बेफिक्र होकर हटी बटोर कर लाता तब ऐसा नहीं लगता खैर कोई बात नहीं रख ले पर यह फोन किस ने किया है इस लड़के का पता लगा गोगा किट्टो को फोन कर किट्टो मालिक ने काया कि चार दिन लगेगा एड़जेस्ट कर लो जितना जल्दी हो सके भिजवा दीजेगा ठीक है पैसे बदलने में तुझे पूरा दिन लग गया शुट्टा देने वाले को ढून रहा था इसलिए देर हो गई अरे कौन था वो उसने चार सो बदले की नहीं उसको पुलिस में पकड़वा दिया पुलिस में पकड़वा दिया हां मतलब मेरे चार सो रुपए डूब गए क्या पापा हर बार पैसा पैसा करते हैं मैंने इसलिए किया क्योंकि ऐसा किसी दूसरे के साथ ना हो समझे हां ठीक है लेकिन ये सरदर्द लेने की जरूरत क्या थी ये सब छोड़िये पापा क्या होगे किट्टू तुम्हारी खबर किसी ने पुलीस को दे दी है तुम्हें किसने कहा मेरे आदमी ने वहां के एसपी को फोन करके पता लगाया पार्टी क्या बोल रहा है ये खफते के अंदर उसे सारा माल चाहिए वर्दा टील कैंसर पार्टी जाएगे किट्टू पता मांग रहा था इतनी बाहर कहा कि मैं ले जाता हूँ आपने मना कर दिया एए गाड़ी वापस गुमा एए पार्टी आपने मना कर दो जाता पार्टी आपने मना बाहरा एए एए बाई हर हाल में ये माल आज पहुंचा देते हैं बाई पहुंचा देते हैं लड़त झाल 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 भाई लड़की दिखने में तो बहुत सुन्दर है और अपनी एरिया की भी है भाई आज शगुन देने के बाद सवदा पूरा क्यों नहीं कर लेते हैं आज अच्छा देन है क्या हाँ भाई ए वेटी हाँ भाई कोई लड़की कहा है रहती है पता है लक्ष्मी का लोनी के पा अब संपत सर है नकी शंपत सर नहीं सिर्फ संपत बोलो लेकिन आप मेरे घर पर बिलने आया हुआ इस शहर में जितनी मेरी इस्ट है उतनी इसकी भी है बैठ इच को तीस साल से मेरे साथ हैं और बहुत ही इमानदार है कल तक कह रहा था मुझ marginalized कौन है यह लोग पता नहीं बेटा चलती हो अब पता चला तू राजी क्यों हुआ भाई भावी तो एक नूमबर डूड़ी है गाड़ी में कौन आया पता नहीं कौन है पापा से बात कर रहे हैं चीके तुझा बाई तुम्हारी बच्ची को कोई कि तकलीफ नहीं होगी इसके साथ चार-पाज गाड़िया तो हमेशा रहेंगी वास इसे दमाद बना लो यह मेरा बेटा है दिनेश एमकॉम पढ़ा है नौकरी ढूड़ रहा है मेरे होते वे तुम्हें काम ढूड़ने के ज़रत ने बता कौनसे ओफिस में नौकरी चाहिए मिल जाएगी कौनसा नकली नोट बनाने का जो रुग जा क्या बोल रहे तो पापा कल नकली नोट देने वाला यही था इसी को मैंने पुलिस में पकड़वाया था नकली नोट का धंधा करते हो निकल जाओ यहां से निकल जाओ जाओ तुम्हें अगर दूसरी बार यहां शकल दिखाने आया ना तो क्राइम ब्रांच के हवाले कर दूदा तुम्हें कैसे पसाना है मैं अच्छी तरह से जानता हूं किसी को नहीं छोड़ूँगा तो कुछ भी करें तुझे इससे क्या चुप हो जा कुंडों से कोई इस तरह बात करता है क्या यह सब तेरी वजह से हुआ है बेवकूफ दो पांसो के लालच में एतनी बड़ी प्राब्लम खड़ी करती सब तेरी वजह से गोगा तुझे सिर्फ लड़की चाहिए ना या फिर उसका भाई भी चाहिए हम जैसो को घर परिवार कभी रास नहीं आता है भाई अपन कुवारा ही सही है चोड़ो ना भाई उस लड़की का मेटर को यही खत्म करो लेकिन उसके भाई को टपकाई भीना चैन नहीं मिलेगा वरना वो बार बार उंगली करता रहेगा आज ही खतम कर दें क्या बोलते हो सिच्वेशन सही नहीं है अभी दस दिन का वेट कर उसके बाद दस दिन किसलिए स्टेडियम में ने देखा है सारी तैयारी हो चुकी कोलकटा स्टेडियम में कोई पार्टी मीटिंग होने वाली है आज ही मुझे फैक्स हाया है यह देखो जिस दिन हमारे अच्छा स्पोर्ट्स ग्राउंड बनेगा उसी दिन में एक सच्छा कोच बन पाऊंगा चलता हूं सर देवा जी वो उननत नगर से जो लड़का नैशनल लेवल के लिए सिरेक्ट हुआ है वो गोल्ड ला पाएगा शूर लाएगा सर कितना किलोमेटर है यार तीन सो होगा कलकाता में नहीं होगी मिने में हो रही है ज्यकर बतल गई हम लोग यह से 5 दिन पहले निकलेंगे it and practice वहीं करेंगे कि यह वह इतनी देर से किससे बात कर रहा है आदमी प्यार में होता तो महभूबा से बाते करता और इस कमेने को तो ऐसे भी रिचार्ज फ्री है थुम्हारा फेसबूक आईडी क्या है? मैं फेसबूक पे नहीं हूँ मैंने चेक किया तुमने वट्सआप पे भी पना फोटू नहीं रखा है फोटू ये समझे लो मैं चेन्न नहीं का रहने वाला हूं कभी भी मिल सकता है फिर भी अगर फोटू Orient I Champs फोन रहा को में भेज़ताँ ओपी तुम्हें मज़ाचा खादियों? आपको किस बात की कमी है? आप तो पहले से ही बड़े घर से हैं अथ और पैर चलाने के साथ साथ घर भी चलाना बढ़ता है ये लो तुम्हेरा बीटा कहां जा रहा है? चन्ने जा रहा है नेशनल मीट के लिए उसमें जीता तो एशिया मीट में जाएगा डिग्री मिल गई है तुम रिटायर होने वाले हो, उसके लिए अच्छा सा जॉब ढूनने के बजाए, तुम उसे बिकार का स्पोर्ट्स खिलने के लिए भेज रहे हो. उसे क्या प्रॉब्लम है, ये जानते हुए भी तुम इतना बड़ा कदम उठा रहे हो. सर, पहले मैं भी उसके लिए आपी की तरह सोच रहा था. उसका कहना है कि बिना स्पोर्ट्स के लाइफ नहीं बन सकती. बाद में उसकी बात मुझे सही लेगी, सर. इसलिए मैं उसे सपोर्ट करता हूँ. सर, टाइम हो गया है, उसकी कहीं ट्रेन न जुट जाए. यार, अब तक सर नहीं आये. सर, आटो में आ रहा है ना, लेट होगा. अब तक पहुंचे रहे ट्रेन का टाइम भी हो गया. अरे, देख तेरे डैडी आये. अरे, पापा, आप यहां क्यों आए? यह रख ले. यह… अरे, रखना बेटा. इतने पैसों का मैं क्या करूंगा? जरूरत पड़ेगी. जिंदिगी के पचीस साल मैंने एसपी और इंस्पेक्टर को सल्यूट मार के गुजार दिये. तो अगर नैशनल मीट में गोल्ड ले तो तुझे कुई अच्छी नोकरी मिल जाएगी. अरे, क्या पाप, मैं जीत कराऊंगा, आप फिक्रा मत कीजिए. मुझे पता है, मेरा बीटा जरूर जीतेगा. मेरी रिटार्मेंट भी बहुत नस्दीग है. इसलिए घपरा रहा हूँ. अपनो ध्यान रखना, बीटा. थ ठीक है? ठीक है, ठीक है. चलो चलो. अब लोग जीत कराना, आल दे बेस्ट. जी अंकल, ठीक है. चलता हूँ पापा सा. फोन करना है. ओकी पापा. जाूँ. बेन सही टाइम पर पहुंच गे. हाई, सर. हाई, कैसे हो? बढ़ बढ़ियाँ, सर. मस्त त्यार. चलिए, सर. हम आपको होटल दिखा देता हूँ. गड़ी आई है क्या? चलो चलते हैं. कोई बाहर नहीं जाएगा, सब लोग यही रहेगा. हाई, सर. कल सुभे ग्राउंड पर मिलते हैं. अरे, बाहर, बुलना, दूराट. अरे, मुझे, हल्का होना है. इतनी जोर से लेगी तो ट्रेन भी कर लिया हूता? चल बाई, पुगल, कल मिलते हैं. ए भाई, सुन, तू अपनी बाई की चाबी देना मुझे. यह लेना, बाई का क्लाश थोड़ा सा जाम है, तो संबाल की चलाना है. तुछ से मैं सीधा ग्र यह क्या है? तुम्हारे आगा पानी इतना गंदा आता है, क्या? लगता है, आज क्यों तुम लोग? अच्छा, यह बताओ, ठहरे कहां पर हो? डेक बूट में. यह बताओ, हम कब मिलने वाले हैं? आज मिलना है. क्या प्रब्लम है? कल से प्रैक्टिश शिरू होने वाली है? अरे, थक गए होगे, थोड़े आराम कर लो. हेलो, वो सब कुछ मैं संभाल लूँगा, बदाओ कहां आना है? दस बचे हम एमजी रोड के मंदिर पर मिलें. एमजी रोड के मंदिर पर ठीक है, पहुंचाऊँगा. मुझे सूरतनगर ड्रॉप कर देना, फिर वहां से मैं बस में चला जाओंगा. इस इंटर्वी में तुम्हें नौकरे मिल जाए, ऐसी दुआ करो तुम. वेकाल में पापा से डांट खाते रहते हों. अरे, सुनना, मैं फ्रेंड से मिलके आता हूँ. सर को किसे तरह संभाल आए, नौकरे. आओ, चले. अल्दे बेस्ट एक्यू क्यो राद बर सोया नहीं क्या नहीं नहीं है यार क्या हुआ क्या हुआ भाई दिनेश मेरे सामने बश्टॉप पे खड़ा है अकेला ही है हाँ भाई उठा लो गया उठा ले आप उन भाई से बात करता है जैसा आप कहें भाई क्या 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 अरे चाय दोना भाई वोकट का चाय पीने यहीं आते हो भाई एम जे रोड का मंदिर कहां पड़ेगा बस यहां से राइट ले लो और फिर सीधा थैंक्स हूँ सौरियां मुझसे गलती होगी एको भाई के बास ख़ड़ा है आपके बास करें आपके पास करें भाई भाई थोड़ी इमर्जनसी बैच जो हाँ बैच जो अब भाई मेरी बहन के तबियत खराब है उसे फॉस्पिटल ले जाना है चल्दी चल्दी रहें पचारोग के तु हाँ तु कहां रहता है यह तु कहां रहता है यह जाए पैंजाओर में कि यहां क्या कर रहा है फ्रेंड से मिलने आया हूं हां फ्रेंड से मिलने आया हो भई तेरा नाम क्या है बूगल अब इसका क्या करना भाई उसका हाथ पर काट कर लाओ कि यहां टन्रा जेरां नाम कर फॉमा Wow कि यहां झाल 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 मैंने तो आपको सौरी कहे दिया था नो फिर ये सब किसलिए है किसलिए हैं देल दो आपको सौरी किसलिए किसलिए दोगे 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 देलिए हुँ लुओष जब उबुष झुगए वोफ झार खुखश्र खुछए ठना अगे जार घुटे भी हुए-रू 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 गणकी दो अुटे हुए-रू हुए-रू अुटे है हुए-रू या, पर दो, यहारा! वो आओ, लिक्सा, वे लिक्सा! वे वे लिक्सा, यपोन भीजआ! यह लो जो, यह लिक्सा, यह लो! यह लो! बएपने कम एक रिस में एक एकर प्ड़ में कि ऊवा करें एक्र置ए टुटिए, अः झाझ झाझ आउ झाझ है एलू पुगल तुम कहा हो यहां कुछ गुंडों ने दंगा फसाद कर दिया है मैं तो एमजी रोड पे हूँ तुम कहा हो गायतरी मैं पेस्टार जल के वसां टा ग्यां के से वां कि जुम करेंगति light कि अटया सकते है कि यहां कि अठिया व यहां ऑसो कि वां कहा ह pacत कि मैंने कहा था ना कुछ दिन वेट कर पर इतनी जल्दी किस बात के थी तुडवालियान अपना हाथ चार दिनों में सही हो जाएगा भाई पहले तो उसने मेरे आदनी को पकड़वाया और उसके इतनी हिम्मत कि वो तुम पर हाथ उठाए उसका सर तो उसे देन उड़ा देन नहीं था तो फिर किस नमारा अब उनने उसे पहले कभी नहीं देखा है नामें पुगल तंजावूर कर रहने वाला है उसके हमसे क्या दुश्मनी है दिनेश को बाइक पे बिठा कर उसको बचाया था बस इतना ही जानता हो भाई कुछ समझ नहीं आरा यह सब क्या हो रहा ह वो दुबारा नज़र आए तो उसकी आज़री निकाल के कले में पहना देना आपके खिलाब अटेम्टिव मांडर का केस फाइल हुआ है किस ने फाइल की है मेरे वापस आना तक तुम्हें से कोई कुछ नहीं करेगा सच वो लोग नकली नोट जाली नोट छापते हैं सेर सिधारक हिलमत लेकिन बच्चों की स्कूल फी भनने की आउकात नहीं है और खुद को राजा समझता है स्टेट में नकली नोटो की सब्सक्राइब है स्टेट में नकली नोटो की सब्सक्राइब है सब्सक्राइब होती है वो यह सब कैसे भेजता है और वो इन नोटों को कहां छापता है इसका हमारे पास कोई एविडेंस नहीं है अभी अभी एक जवान लड़के ने उस भंगार वाले संपत के खिलाफ कंप्लेंट किये क्या फाइदा सर हाली में उसने सारे सबुत मिटा दिया है और अपना धंदा बदल दिया है सर और उसने स्टेटमेंट दिया है कि उसका और उसके परिवार का इस धंदे से कोई लेना देना नहीं और सारी पब्लिक भी उसके नाम से डरती है हाली में एक लड़के ने उसके सारे आदमियों को 24 हे अकेले ही इतनी भुरी तरह मारा की सब हॉस्पिटल पहुच गए हिम्मत तो है उस बच्चे में वो कौन है और क्या करता है जरह पता लगाओ यस सर् मिराज सार सुना एक कोईमबटूर में तुमने फेक नोट पकड़े थे जी सर फेक नोट समझकर ही पकड़ा था जब जाच किया तो पता चला ऐसा कुछ भी नहीं है किसी ने रॉंग इंफरमेशन दी थी हम्म ठीक है सर गाड़ी कहा है घर पर है गायतरी है हलो तुम ऐसे क्यों भी हेव कर रही हो यह देख आवाई बसे चल बाए रीट याद है ना मैं तुसे कले लूंगी चल बाए मुझसे सिर्फ फोन पर ही बात करोगी फेस टू फेस बात नहीं करोगी देखो उसमें मेरी कोई गलती नहीं थी साइकल का टायर उसके पैंट पर लग गया मैंने उतर के साफ की और सौरी भी कहा किसी को मारना गलत बात है लेकिन मार खाके लेना भी गलत है मैं क्या हूं यह उसे दिखा दिया कैसी लड़की है यार छोटी सी बात पर मुझ भूला वर्णी है है हाँ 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 चलो आगे बढ़ाओ यह मैं घबरागे हूं क्यों तुम कुणदी हो जलिए अगला इस चाव पार रहा है उतर्पने के लिए तैयार हो जाएए चलिए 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 जलिए जल्दी कीजिए सब ही लोग अपना बोकेशी को संभालने के लिए ठीक है क्यां प्रश्ट संभाल के लाद्धि के लिए यह इसे जरा शंभाल कि अ हो प्रजरा स्वाल में एल अगला स्थाप कर दैमंड सोब करूव पेन हेलो ये क्या कर दिया मेरे मोबाल में जितना टॉप अप किया था वो सब वो सुनना चाहती हो गया तुम्हें चाहिए तो बोलो में लोटा दूँगा फोड़ा समझो अब पेन कैसे लोटा हूँगी कल तुम्हें नया पेन खरीद के देदूगी चलो ठीक है गायदरी संभालना ब्रैंडिट पेन है कल मेरा बज्जे है में रूमबकम बस्टोपे फेट करूंगी तामबर में उत्रे हो किस होटल में हाँ रूम नंबर पांच ठीक है ठीक है एक मिनिट में एड्रस लिख लेता हूँ बॉस यह पैन है पैन तो नहीं है सर बॉस एड्रस लिखके वापस दे दूँगा दोना हलो बॉस नारम क्यान पुस्त हरन में पीजब और तूम्हरा नाम क्या है यह प्रिंस नाम प्रिंस है नाम पर पास में पैन नहीं ठाल ठाल najbardziej प्रिंस पर क्या ले 걸ेह ले तेरा तेंदूल के करो तटा तो कि क्रिकटर बन जाता ता झाललो आड रॉक है नया लिखने की है चलो ग्राउंड से बाहर निकलो सर सर यहां पर पिकनिक मनाने आया यहां आते ही लड़की के चक्कर में मारा मारी कर बैठा सर उसमें मेरी कोई गलती नहीं तुमारी नहीं सारी गलती मेरी है मैं सबसे कहकर आया हूं कि तु गोल्ड मेडल लेकर आएगा यह है मेरी गलती है यह गो चला जायां से और मेरे सामने मताना सर सर से बला ना चाहाँ और तुम लोग क्या कर रहे हो इसको इधर लाओ हुआ चरो वाची लग को हो आजर किन अव़ हुआ कि अरे यार सर ने कुछ कहा क्या अरे छोड़ना यार सर को तु जानता है सुबह तक ठीक हो जाएंगे कूल जाओन ग्राउन पर आजाना तू सब ठीक हो जाएगा भाई भाई जाना मुझे बहुत ज़रूरी काम है सर सकना मुझे भुखारे किसी तरह संभाल लेना अच्छा यार ये तो बता गायतरी न कुछ कहा क्या अरे यार तुझे क्या करना जानना इसलिए तो पूछ रहें ऐसा ज़रूरी कुछ नहीं बोला तो बोल दे न अब जो होना है वो तो कल ही होगा कल गायतरी का बड़्डे जो है उससे कोई भी काम दो कभी ठीक से नहीं करता उपर से रूल सिखाता है अंकल म्यूजिक वाला केंडल नहीं है क्या सब पीस अरे इसे जो चाहिए उसे देदो पता नहीं ये कायतरी किस रास्ते से आने वाली है है यह बोस मुझे तुमने लिफ्ट दिया था हाँ पहचाना हाँ पहचाना तुम्हेरा नाम क्या है पपुगल मेरे नाम दिनेश है उस दिन जल्दबाजी में थैंक्स बोलना भूल गया था थैंक्यू यह अहाँ ठीक है मेरा कर पास मैं तुम चलो ना अरे मैं अपने फ्रेंड से मिलने के लिए यहां पर वेट कर रहा हूं समझा करो ना हमारे घर पर छोटा सा फंक्शन है चलो थोड़ी देर आके चले जाना कि देखकर यह मुझे घर पर फंक्शन के लिए बुला रहा है अब ता इसकी नजर मेरे किफ्ट पर है बस तुमने मेरी हेल्प की थी चलो ना या कितना भावग उखारे हो तुम्हें आना ही पड़ेगा ठीक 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 छुड़ो थेंकि तुम पढ़ाई में बहुत अच्छी हो को प्रब्लम हो तो देखिए सारे महमान आ गये आप भी आईए अगर यह केंडल नहीं लाता तो मेरी छूटी बेहन मुझे जान से मार देती अगर अगर मेरी आपिस से तुम पारव प्रब्लम करत दो दो करेंए प्रब्लम कर दो करेंए गैतरी यह मेरा फ्रेंट पूगल हाई यह पताओ उस दिन तुमने क्या कहा था सर सर जल्दी चलिए मेरी बेहन की तबियत खराव है उसे हॉस्पिटल ले जाना है तुम्हारे शहर में जूट बोलकर काम निकलते हैं न क्या हुआ था क्या बात है एक्दम सई जगह पे आ गया मैं बात हुआ है यह लोग्णा करें इसके सा इस तो तो अपनी माद को खिला पने आगगा तुम्हारे अब एक्दम रहरे हुआ यह जए जिरा आके अपनी मार्को खिल्लॉ हाह ठैक्स बेटा बाया बाया वाह प्या वेने हेपेरिटेंस और देए थांक्स अंदी थांक्स थांक्यू थांक्स बेटा जो लुआ इदा रहाजा बेटा आदा एडा सब्सक्राइब एक मिरेट रुगना है अपी बर्ट्डेइ थांक्स अलॉट रहा ओके यह तुम भी लो क्या रे पूगल गिफ्ट इसको क्यों दे दिया केक खाऊं और गिफ्ट ना दो तो बुरा लगता है ना इसलिए सच कह रहा है अगर गिफ्ट नहीं देता है ना तो तुछ से लड़ पड़ती हूँ पापा मेरी कॉलेज का टाइम हो रहा है मैं चाहती हूँ ठीक होटा चाहा हूँ तुम ले लिया वाले थी वो ले लिया मैंने अच्छा जल्दी नुखळ पर आओ तो फिर मैं चलता हूँ नैं ड्रॉब कर देता हूं अरे ने नि मैं चल्दा जाऊंगा अँग्या अंकल हम मैं चलता हूँ हां अच्छा बश्याइश्य का कफी हृए हाई चलती से बेट जाओ पापा की ओफिस जाने का टाइम हो गया है जो हुकम सरकार जैसी है आपकी मर्जी यह हेडलाइट और इंडिकेटर दोनों बदल दो नया वाला इसमें है हम लोग पास में ही है उस दिन जो तुम्हारा चखड़ा हुआ मुझे नहीं लगता कि वो ट्रायर की वज़े से हुआ उनके नकली नोट के धंदे के बारे में भाया ने पुलीस को बताया है और बात यहीं कटब नहीं होती वो मेरा हाथ मांगने के लिए मेरे घर पर भी आया था तब भाया ने उनकी बहीज़ती की इसलिए पुझा भाया को मारने के लिए और तुमने उन्हें लिफ्ट दे के बचाया उन्हें लगा तुम भाया के फ्रेंड हो इसलिए उन्होंने तुम पर हमला किया पीया वाईॉड़ोजी सबलोग तो केमिस्ट्रीव होट ार है लेकिन किया को करएक्सी करेंगे लैब तो तुम जैसा खुबसूरत लड़की या फिर मैरे जैसा नौजान लड़का इस दुनिया में आता है मुझे ऐसा कुछ नहीं लग्द्धा कमोन, पकप, पकप चाल्स सर जा उसे बुलाओ जी ये चल, सर बुला रहे जाओ बुलाओ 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 अगर टाइमिंग यही रही तो सात्वी पोजीशन भी नहीं मिलेगी तो आज रात को ही घर चला जा मैं तेरे पापा से बात कर लेता हूँ सुन तू जो मेडल जीतेगा वो सिर्फ तेरा नहीं होगा उसमें तेरे पापा का सपना और मेरा लक्ष भी होगा और मुझे नहीं लगता कि तुम कर पाएगा सर मुझे एक मौका तीचे सर मैं टाइम सुधार लोंगा जाओ पोगल अगर तुम सच में मन्जिल को हासिल करना चाहते हो तो तुम्हें एक लवे बनना होगा तुम्हें वे एक मुझे लवे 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 लवेशा पाएगा जो घुम गया तो फिर कभी लटे ना तेरे हाथमे तेरी किसमाच कोई याओरी से लिखे ना खुझ से वारा किया है तुने देखाँ कभी टूटे ना तुझको जो मिला है मौका देखाँ कही जूटे ना तुझ में है सब को विश्वास तुझ में है तो कुझ खाँ दा तुझ में है तुझ कभी जोटे ना उनसे कभी ना तूटरना, जीत ही ते मांजिल है, हिमत से हासल करना, जीवन में कुछ पाने को हरता है सब को देखा, टाइम पिक अप करने में कितनी मेहनत लगती है, देखा, खेल में टाइम ही सबसे जदा इंपोर्टेंट है, जाओ, थोड़ा आराम कर लो, भाई, तूटाइम पिक अप करे गया की नहीं, यह सूचकर मुझे डर लग रहा था, मुझे यकीन था मैं टाइम पिक अप कर लूँगा, सर ने मुझे मुझे माफ कर दिया, यही मेरे लिए बहुत है, यहाँ पर सिर्फ पानी मिलता है, लुकोस के लिए आर को यहां से बाहर भागता है, अचा गायतरी तुझसे मिली की नहीं, थोड़ा आइस्ता बोल, सर के कान बहुत तेज है, इंसान को हमेशा कॉन्फिदेंट होना चाहिए, लेकिन ओवर कॉन्फिदेंस बिल्कुल नहीं, ओके बॉइस, अब चलते हैं, शाम को पांच वजे फिर से यही उतनी दूर से तेरा खेल देखने आया हूं, तो पूछ रहा है कहा हूं, पो यह मोटर बस चंट पे खड़ा हूं, तो यहां से मझे पिक अप कर ले, ओके, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना, रिलैक्स रहना, कौन था बेटा, मुझसे मिलने मेरा दोस्त आया, मुश्किल से तेरी टैमिंग सही हूई है, और फिर से डिस्टब करने कोई आ गया, हाई, बोल बे, तेरी आखों में देखकर, बख बख करके मेरे दिल में शमाजा लुटती है, मेरे प्यारे, मुझे लगता है तु शायर बन गया, यह, लब हो गया, मुझे और गया, तुझे, यह, कौन सब कनफर्म है या नहीं, इसका थोड़ा सा डाउट है, तु बिल्कुल फिकर मत कर, हाँ, मैं जैसा कहता हूं, ऐसा किया, तो वो कनफर्म मान जाएगी, सोच कि तेरी महभूबा तेरे सामने है, तु उसे एक बार देखके छुप जाता है, जब तु उसे नहीं दिखेगा, तो वो तुझे ज़रूर ढूंडेगी, ए गायतरी, गाड़े जाने का इंतजार करी है, क्या, जाओ तुम लोग, मैं दूसरी बस में आ जाओंगी, ठीक है, ओके बाए, जब वो अकेली हो, तब तु उसके सामने हीरो की तरह एंट्री मारना, तु भी है, इसे कुछ करना, ए कीरती, ये बस नहीं चाहती, मत जा, हाँ, हाँ, पता है, पता है, वो लोफर कब से दीखना हमें ही घूर रहा है, मुझे डर है, उसे मेरे घर का पता न चल जाए, आगे जाके बस बदल लेंगे, वो गया है, वो गयी भाई, ये बात है, तुझे एक बात बताता हूं, प्यारे, आज कल की लड़किया न, हमसे बस यही चाहती हैं कि हम उन्हें घूरते रहां और अपनी आखों से दूर ना होने दें, आखो, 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 अखो, आखो, कोच करना, एह... तुम नहीं है वरना हिला देता प्लीज अरे सुना है नहीं मेरे भाई प्यारे तु एक काव कर इस बर कुछ का तो हमारी दोस्तिक हताम ठीक हो के बैरे बेटा लग नेक्स ताइम है काव जा रहा है मेरे सब मेरे रूम पर चल नहीं मेरे बाप लव करने वाले के बाईक पर नहीं चड़ना है वरोसा नहीं बीच रास्ते में छोड़के निकलने तो ऐसे सीन होने का चांस ही नहीं लूंगा किसी धरमशाले में रुख जाता हूं सुबह तैयार हो के ग्राउंड पर मिलूंगा नमस्ते भाई वेल प्रेटिशन के लिए गया था इसलिए थोड़ी देर हो गया वह चोड़ भाई का है यहीं पर है चल कोच्ची के पार्टी को पता भेजा क्या नहीं भाई डिसी हमारी हर्कतों को ड्रेस कर रहा है वो बैंक वाले लड़का जब से विटनेस बना है वो हमारे पीछे हाथ धोकर ही पड़ गया है इसलिए आपका इंतिजार कर रहे थे हुँँ पच्चेस साल से हूम है इस धंदे में लेकिन आज तक ऐसा नहीं हुआ कि किसी भी पार्टी को माल लेट पहुँचा हो आज रात किसी भी तरह उस लड़के को ढूंड कर निकालो आज उसका फैसला हो जाना चाहिए कल रेस में जो फर्स्ट और सेकेंड आएगा सिर्फ वही एशियन गेम्स खेलेगा टाइमिंग ज़रूरी है पुगल हाँ आज पूरी रात हम लोग रेस्ट करेंगे हम सब सुबह जल्दी उठेंगे और थोड़ा वाम अप कर लेंगे और बेकार में टाइड मत होना समझ गया है ओके लेट्स मूव तुम लग जाओ बोलो का एदरी तिनेश सुबह दोस्त की घर अन्ना नगर जा रहा हूं क्या कर गया था अभी तक नहीं आया उसका फोन भी नहीं लग रहा है मुझे बहुत डर लग रहा है देखाओ कि क्या बात है ठीक है उसका नंबर मुझे मेसेज करो ठीक है सर सर गाओं से मेरे एक और दोस्ता है ठीक है जल्दी आजाना हाँ किसा हेलो हेलो है अहलो हेलो कुगल बोल रहा हूं कहा वरो तुम है यालो कोगल है वी जल्दा आकर में हूं गिधर अलो है अ क्यों जल्रू यांहें तेंग कर दहीं जा सकते हैं एक पुड़ी के सारे मैंसे भी खेल दिये हैं अब मेरे पैसे कैसे मटोरू तुम बर्बाद हो जाए नियुक्त आप आप जाओ तेरा पेडा कर दो जाए ऐसे भागने थे जैसे कुट्टा पींचे पड़ा हो मेरे सारे पैसे भी खेर दिये अरे कोई तो मेरी मदद करो मालिक मेरी मदद करने के लिए अरे ठीके दादी बगवान तुम्हारा भला करें कि अब बताने किसे बारने के लिए वो शेतान भाग रहे थे कि अब बताने के लिए फ। पोच्छों से उठाया कि नहीं जी भाई है हम जैंने किश्चों का एंद राव कुछ नहीं हुआ चोड़ो ना माँ पूरी तरह से सूच के हैं कुछ नहीं हुआ बोला ना चौड़ो मेरी बात तो सुनना सुनना मुझे बहुत डर लग रहा है कहीं तुझे कुछ हो ना जाए कल सुबा ठीक दस बजे रेश शुरू होगी मेरी और जब मैं ट्रैक पर उतरू हूं तो तुम मेरे सामने रहना आओगी ना शूर बेटा खाना छोड़के तो कहां जा रहा है वोड़ी देर में आया माँ अभी अभी तो आया है फिर कहां जा रहा है बाइक पर अजेंटली डीसीपी साब ने मुझे बुलाया है इतनी रात को बाइपुकर संबल के मेरा दिल मुझसे शायद कुछ बोल रहा है क्या क्या बोल रहा है वो तुम्हारी और मेरी मेरी और तुम्हारी बाइयोलोजी वोक आउट हो सकती है हुआ हुआ है जूडिया पहन लेनी चाहिए तुम्हें बार-बार मार खाके चली आते हो तुम लोगों को तो चुली भर पानी में डूम मरना चाहिए लोगा तुजा के यह अधूरा काम पूरा कर कुछ और लोगों को लिजाना क्योंकि यह किसी काम के नहीं है आज तक कोई माई का लाल पैदा नहीं हो जो मुझे हराए अगर उससे मारते वक्त कोई भी पीछ में आता है तो उसे भी काट डालना ए गोगा वो तंजावर वाला लड़का कहा मेलेगा उसको अपून देखता है भाई झाल झाल वो आई पी एड्रेस किसका है जरा एंक्वारी करो नमस्ते सर अ हाँ दिनिश तुम लोग जरा बाहर बेट करो सर बलो दिनिश सर आपी ने कहा था कि आप फेक नोट वालों को रोकना चाहते हैं आपके कहने पर मैंने अटेंप्टू मदर का केस किया लेकिन अब वो मेरे हम उनके नेटवर्क का कुछ नहीं बिगार सकते हैं दिनिश उन्हें प्लान करके उठाना होगे और उठाएंगे भी कि कहा है वो आप पुगल को ढूंड रहे हैं उसको तो मैंने गाउं भीज़ दिया अच्छा हमारे लड़कों ने पांच बज़े उसे ग्राउंड पर देखा और तू बोलना है गाउं भेज़ दिया सुनो उसे कुछ बद करना अपन के सामने जूट नहीं बोलने का कल उशाने का रेस है ना देखता हूं ग्राउंड पर कदम कैसे रखता है कर देखता है कर देखता है कर देखता है कर दो कि रखता है वहाँ जड़ाँ! पाप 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 जोड़ के चला ही आप मैया, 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 बच्चा, मेरा, मैरा, मैरा, क्या दिए, उनोंने इसे मार्णा ला पेड़ी, मैया, मैया, मै मैरा, मैया, क्या हुआ कहा है तू क्या बात है बुलना दर को चोट लग गई यार हम लोग सब जेजे हल्स्ट्रेल जा रहे हैं तू भी आजा चल दी सुरी से वो आप से मिल ले गया था आप पर उसको विश्वास था पर क्या आप उसे बचा पाए अब क्या करेंगे सर आपकी आफिस के पास ही उसका कटल कर दो क्या कर पाए आप सर बताईए आप क्या कर पाए आप उसे बचा क्यों नहीं पाए अब आपकी पूरी फोर्स क्या मेरे बच्चे को लोटा सकती है इसका जवाब दीजे सर आप उसे लोटा पाओगे जाये सर जाये आप जाये जाये जाकर उनके गुलावें करते रहें हमारे बैंक में एक सिक्यूरिटी वाला आप से काबिल है जाये आप जाये सर आप से कुछ नहीं होगा पता नहीं क्या चल्था यार बहुत धूरी तरह मारा ए क्या हुआ और क्या तेरे दुश्मनोंने सर का पैर तोड़ दिया सर कहा है टू और फाइर रूम में सर चोटा सा फ्रेक्चर है ठीक हो जाएगा तुमने उन लोगों से बेकार में दुश्मनी बोल लेली क्या क्या सोचा था क्या क्या सपने देखे थे सब खो गया तु ये किन उल्चनों में भास गया बिटा तुम्हार पापा के सामने क्या वो लेकर जाओंगा सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया सब बहुलकर तु ग्राउंड पर जाएगा और मेडल चीतेगा आप लोग जो ये नोट देख रहे हैं, उसमें बहुत सारे नोट नकली है, आप लोग ही नहीं, आथराइस्ट करन्सी चेकिंग मशीन भी इन्हें मिस कर देती है, संपत के चापे हुए नोट इतने परफेक्ट हैं कि संपत के ऊपर कोई भी काउंटर फिटिंग का एक एफायर तक दर्ज नहीं है, उसका चापावा नोट और गवर्मेंट के चापे हुए नोट में कोई खास फर्क नहीं है, संपत कई तरह के प्रेंडिंग मशीन्स आप लोग ज़रा ही विज्वल देखिए, सर्फ प्लीज इसी तरह जाली नोट अगर हमारे देश में फैलता रहा तो हमारे देश की इकनौमी डगमगा जाएगी, इससे बचने के लिए सरकार ने असरी नोटों को पहचानने के लिए बहुत सारे इंतिजाम किये हैं, जाली नोटों का धंदा एक कानूनन अपराद है नकली नोटों के इस धंदे को हमें नजर अंदाज नहीं करना चाहिए, इसकी वज़े से हमारे देश की उननती की जड़े हिल सकती हैं, अभी आपने क्रिमिनल लोगों के जो कारणा में देखे, उन में से संपत एक है, लेकिन वो फरार है, कल तक वो वाइट कॉला बिजनस दिनिश, वो सिर्फ सा 23 साल का था, और संपत ले उसे मार डाले, आपके आउडर्स का इंजार कर रहा हूं, सर, अगर आप इजाज़त दे तो मैं सब को जड़ से उख़र दूगा, मिस्टर उत्तम कुमार, ऐसे नामचीन लोगों पे एमेरियाट एक्शन लेना पॉसिबल नहीं है, वेट कीजिए, देखते हैं धीरे से, धीरे से सरु समय अनामजे सरु सर, इस ओके, बैठ जाएगे सर, मेरा नाम देवराज है मैं जानता है, आप इनके फिजिकल ट्रेनर है और ये पुगल है इसके फादर है, सुबर्मन्यम जी तंजावर में H5 पुलिस टेशन में राइटर है बहुत ही अच्छे इंसान है वो जी हां सर भडल रेस में इसने नेशनल टैमिंग बीट की है बॉडी में अगर कहीं जखम लगे, तो फोन बंद नहीं होता कुछ अंजान गुंडों को उस दिन तुम भरी रोड पर क्यों मार रहे थे उनसे तुम्हारी क्या दुश्मनी है सर मैं वह पुगल जी सर एक रिक्वेस्ट है कल गेम खत्म होने तक आप इसे प्रोटेक्शन दे सकते हैं एक महिने में करीब पांच से छे लाख लोग यहां आते हैं हम किस-किस को बचाएंगे, बलो इस शहर में मेरी लाइफ की कोई कैरेंटी नहीं है यहां हर किसी को अपनी इफाज़त खुद करने पड़ती है वेरी सॉरी सर, सर सर, मुझा तेरी फिगर हो रही है आप तेरी सब्सक्राइब सर डेखो अगर तुम प्रोटेक्शन चाहते हो तो स्टेट की स्पोर्ट्स अथार्टी से बोलो अभी भी शरीर पत्थर का है तोड़ी सी चोट से फार्क थोड़ी पड़ेगा वो पुगल कहीं फरार हो गया है वो हमसे बचकर कहां तक भागेगा अगर वो मेरे हाथ लग जा तो यह कौटन अपने हाथ पर लगालो बलड रुख जाएगा अब उनका तो रुख जाएगा डाक्टर लेकिन अब इसका बहेगा अरे इसे मारना कोई बड़ी बाद नहीं है एक छोटा सा घाव इसकी जान ले सकता है बस ध्यान रखना उसे मेडिकल ट्रीटमेंट ना मिले चलता हो भाई भाई गोगा भाई इंस्पेक्टर साब आए वह इस वक्त यहां क्यों है कह रहे थे अजेंट बात करनी है ठीक है अंधर मेज आज के आज आप और गोगा बहतर होगा यहां से कहीं दूर चले जाएए DCP कोई सेक्रेट प्लैन कर रहे है इसका नतीजा क्या होगा मैं भी नहीं कह सकता इसको यहां भागने के लिए बोल रहा है ए गोगा तो दूसरे का खुसा इस पर क्यो उतार दा यह हमारी भराई की बात कर रहा है तुम्हारे अच्छे के लिए कह रहा होगा बाकि तुम्हारी मर्जी फिलाल कहीं और जाना में भराई है यह आप कैसी बात कर रहे हो भाई उस बच्चे के दर से अपन भाग जाए उस लड़के ने मुझ पर हाथ उठाया है ए शान्त हो जा उसे जब तक जमीन में नहीं कार देता अपन कहीं नहीं जाएगा ए कोगा सुन अभी यारे नब बिल्को ठीक नहीं है तु कहां है घर पर हूँ, कोई काम है क्या? सुबत दस बजे इस टेडियम में पहुंच जा एक लड़के को उठाना है उसकी फोटो भेज़ दे, बाकि मैं समात लूगा क्या हुआ बेटा, क्या का उन्होंने उन्हें मैंने बहुत रिक्विस्ट की सर वो बिल्कुल सही कह रहे हैं सर खुद की रक्षा खुदी करनी पड़ती हैं क्या कह रहा है पूगल चली आईए अब क्या करेंगे सुन, हम सीधा होटल जाते हैं वहां से कार्दिक के घर जाएंगे हाँ, एई, तु एक काम कर सर को लगे सीधे होटल जा अब मैं होस्पिटल जाकर सर का मेडिसिन लियाता हूँ अच्छा ठीक है सुन, समहल की जाना और सबसे कहना सब एक साथ रहें मैं उनसे कह देता हूँ, सर आजो सर, समहल की हेलो, हेलो, सर, आप आराम से पहुच गए तेरे साथ रहेगा, तु वो कैसे आराम से पहुचेगा तु, तु डी-सी-पी को मसका लगाने गया था एक तो गया अब तेरी बारी है तांग तो पहले ही तोड़ दिया इस बहर पूरा पाहिज बनाऊँगा हेट पोस्त के पास खड़ा हो अगर तुझ में सचमुच जिगर है तो आके बचालीज है सर, पुगल को मैंने पाइक से जाते हुए देखा ओके, आल भी देर यह सर कंटेनर में टालो इस है क्या रे कोच लड़कों को इस स्पोर्ट्स का ट्रेणिंग देना छोड़कर गुंडागर्दी सिखाते हो क्या देखे हम लोग यहां किसी से लड़ने के लिए नहीं आए हमारे लिए हमारा स्पोर्ट सी सब कुछ है वा, क्या बात कही आपने वो जिन्दा रहेगा तभी तो दोड़ पाएगा ना एक छोटी सी खरोच लगी और खुन निकल आया ना तब दे उसकी सांसे रुख जाएगे ये बात मुझे अभी पता चली पर कोई बात नहीं मैं उसे एक खाऊ नहीं उसके जिस्म को पूरे खुन से नहला दूगा सुनो मेरे भाई हो सकता है उससे नाधानी में कोई गलती हो गई हो लेकिन लेकिन मैं तुम्हारे पैर पकड़ता हूँ उसे माफ कर दो उसे छोड़ दो उसको कुछ मत कर आँ पुगल ने ने बेटा सुझा यहां से पुगल उठीए सर उठीए मेरी बात सुन तू पुगल पुगल क्या हुआ पेटा नहीं नहीं पुगल आजा आज तू नहीं पचिगा है तुम लोग अपना काम करो वो समाल लेगा हुआ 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 Hm कि अहांऄ कि अन हुआफ उब जॉीं कि possibility कि अहांऄ, जॉर शॉब कि जुए युए干ी! कर दो हुप हुप uh पा हुआ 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 है हुआ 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 है तेरा और तेरे टीचर का दिन आज पूरा हो गया तू एक कदम भी आगे बढ़ा तो समझ यह कया हुआ हुआ है एग हुआ है अगगा खात पकार देश झाले खुए अजो और कि गाले दो सकते का पाले? भाले लिए सिर अगे यदाने! झाले यदो कर दो तुने क्या कर दिया पुगल एभाई तु यहां कैसे आया भाई है मैं कर दिख तु ठीक तो है ना तुझे तो कुछ नहीं हुआ नहीं सर सुन पुगल जो हमें करना चाहिए था वो अब तुम करोगे मेरी बात ध्यान से सुन तु सर मैं आपकी बात मनने को तैयार हूं कोई भी अपने गण यह उठा कर नहीं देता है लेकिन मुझे तुम पर पूरा विश्वास नहीं मैं आपकी विश्वास पर आंच नहीं आने दूगा जब आपने मुझे ही चुना है तो मैं अपना फर्स निभाओंगा सर सर आपके सिक्यूरिटी की डिमांड पूरी हो गई है जाहिए आप रेस के तैयारी कीजिए अलबस्त बूगल बञुद कर दोंग कर दो occasions कर दो लुए रचा है वाल कर दोछर का दो दोखराइ भाल कर दोकर दोर कर दोफ दोण है कर दोछर में कर दोकर दो दोट टोफ दोग लुए पूगल आल दे बेस्ट बेटा सर जी मैं देव बोल रहा हूं सर पूगल कहा है सर वह भी तयार हो रहा है रेस अभी शुरू नहीं हुए रेस खतम होते ही फोन करता हूं ठीक है सर ठीक है अलो बेस्ट फ्लक्ट का देस्टर आफ यरी अलो आपर एक अन्यटीट एक सकता हाँ 'Mधन देस्टर इस पूण उर आपक फटूल अड़क्तथर खता हुए अडेर इस्ट बेन देन वान आप झैल बेस्ट अट्रे लाइस बेहुत्र भीत नबबेस्टर काल्भ perseverत वीब्पमब्गर शैडिए नहीं hon घंक कि महिएन हों ग्राड़ कि अलैन। अबाटीूं। उस थे साथपिए विज चीजर do unto उन ढ healthier than एंद ढ Familienतley शैन में यह नथिंग गाettby अष्ेड ahh यह विदे विए फटेंद पेंड़ खिर भीकर्ट, गर्फिंट टारॉट को लिए भी किल्स और वांगा प्रखेंवाइब। एंगा झाद टूचा एंगा दूरी है झाल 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 कर दो इसमें तेरे पापा का सपना और मेरा लक्ष जुड़ा है इसे बचाना या फिर इसे तोड़ना अब तेरे हाथ में है कवार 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 पुगल आजा पुगल वेट्टा इरिक्या उगें चेमां. पुगवां. अउठा वोगे, उठाव एषिस. चल्दि उठाव. ऊसे खावे? जब आप, जब आदे नीए. सभाल के लेदिए. अठाव, उठाव. जब आदे, बीस. बीस, फेल्ड़ो. आपकोर्स, आपकोर्स ग्हारी है और अच्छा पर अगें लड़के बाचा पाएँ तो इसकी वजा है कॉन्फरेंस ट्रीट्मेंट आज के टेक्नोलोजी उतने डेवलेप हो चुकी है जाओ बिटी वो ठीक है तुम्हारा इंजार कर रहा है कि मुझे एक कप चाय देना चाय को कुछ दिर और उबालती तो अच्छा स्वाद आ जाता आपकी ही बनाई हुई चाय है मैं तो सिर्फ गर्म करके लाई हूँ जा वहाला नेरु स्टेडियम में एशियन गेम के लिए जो सेलेक्शन के लिए रेस हुई उसमें 110 मिटर के रेस में कोछ देवराज के शेश्य पूगल ने गोल्ड मेडल जीतकर एक नया रिकॉर्ड बनाया है इसलिए सरकार ने तंजाबूर पूली स्टेशन में उन्हें के लिए पत्वे न्यूक किया लेफ्ट वाले को ठीक से बांदो हाँ और फिर उंगली से जोर से दबा कर इससे रखो ठीक है समझ गया है ऐसे समझ गया है सब्सक्राइब सब्सक्राइब से श्जयर्स